जब बात magic की हो तो Harry Houdini का नाम आप कैसे भूल सकते हैं? एक ऐसा Escape artist जिसकी लाइफ और मौत भी उसके magic की तरह mystery और secrets से भरी हुई थी। दुनिया के सबसे famous और सबसे charchit Escape artist, जिन्हें दुनिया का कोई सा भी trap कभी नहीं रोक पाया। चाहे वो Handcuffs हो या Cages या Coffins या Jail या फिर हाथ पैर बांधकर किसी नदी में फेंक देना ही क्यों ना हो, Houdini कभी भी इनसे छूटने में नाकामयाब नहीं हुए। आज बात करते हैं कि आखिर इन्होंने ऐसा किया क्या कि ये magical दुनिया के देवता बन गए, लेकिन इनकी जिंदगी एक रहस्यमयी कहानी। कहानी magic, ये शब्द अकेला नहीं आता, इसके साथ आती है एक्साइटमेंट, क्यूरियोसिटी, मजा, डर और राज। मैजिकल शोज का एक बहुत ही दिलचस्प हिस्सा होता है Escapology, और इसी ब्रांच के स्पेशलिस्ट थे Harry Houdini. ये एक बहुत ही गरीब परिवार में पले बड़े थे। पैसे कमाने की चाह उनमें बचपन से ही थी। इसके चलते उन्होंने कई जॉब्स किए और अल्टीमेटली एक ताला चाबी बनाने वाले के असिस्टेंट बन गए। यहीं से इन्होंने शुरुआत की लॉक्स के मैकेनिज्म को समझने की। लेकिन लोगों के सामने उन्होंने एज ट्रैपेज आर्टिस्ट बनकर परफॉर्म करना शुरू कर दिया था। धीरे धीरे वो Escapology की तरफ बढ़ने तो लगे थे, लेकिन एक ऐसा टाइम भी आ चुका था जहां पर Houdini ने पुलिस ऑफिशियल्स को चैलेंज करना शुरू कर दिया कि उन्हें कोई सी भी हथकड़ी में बांध दिया जाए, वो हथकड़ी खोलकर बाहर आ जाएंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी चैलेंज किया कि उन्हें दुनिया की कोई सी भी जेल में बंद कर दिया जाए, वो खुद उससे बाहर आ जाएंगे। और हर बार जीत Houdini की ही हुई। नीदरलैंड, जर्मनी, फ्रांस और रशिया जैसे कई कंट्रीज में उनके शोज होने लगे। धीरे धीरे पूरी दुनिया में Houdini की चर्चा होने लगी। Houdini ने अपने एक शो में लाखों लोगों के सामने पलक झपकते ही एक हाथी को गायब कर दिया, जिसके लिए उनकी पॉपुलैरिटी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। उनकी लाइफ से पैसे की कमी तो पूरी तरह से दूर हो गई, लेकिन यहां से उनकी लाइफ की एक ऐसी कहानी शुरू हुई जिसने उन्हें मैजिकल दुनिया की दूसरी साइड दिखाना चालू कर दिया। Houdini ने एंटायर लाइफ एक डायरी लिखी जिसमें उनकी जिंदगी भर के secrets लिखे थे, related to his shows, magical tricks and personal life. लेकिन उनकी डायरी बहुत कोडेड लैंग्वेज में थी, जैसे कि उन्हें मालूम था कि सालों बाद कोई ना कोई इस डायरी को जरूर पढ़ेगा। उस डायरी को डिकोड करने की कई बार कोशिशें की गई, लेकिन किसी को कुछ समझ नहीं आया। अमेरिका की मैजिक एसोसिएशन ने डायरी के हर राज को समझा और सिंसियरली इस डायरी को बहुत संभाल के रखा। कभी इसके कोई भी राज बाहर लीक नहीं होने दिए। स्पिरिचुअलिज्म में डूबे आर्थर कॉनन डॉयल, जो कि शर्लॉक होम्स के ऑथर हैं, इनकी और Houdini की अच्छी दोस्ती हो चुकी थी।
लेकिन ऑथर डॉयल ये समझने लग गए थे कि हुडनी के पास सुपरनैचुरल पावर्स हैं। ये सच बात है कि हुडनी भी स्पिरिचुअलिज्म में मानते थे, लेकिन उनके पास सुपरनैचुरल पावर्स है, ये उन्होंने कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया। इसी पीरियड में हुडनी ने ब्लैक मैजिक और अनएथिकल मैजिक करने वाले लोगों के खिलाफ कई एक्शंस ले लिए थे। वो ऐसे लोगों का काला चिट्ठा सिटीजन्स के सामने खोल कर रख देते थे। इसी पीरियड में एक रिचुअल का बहुत ही प्रचलन चलने लग गया था। लोग ये विश्वास करने लग गए थे कि कुछ मंत्रों का उच्चारण करके वो उनके मरे हुए रिलेटिव से कांटेक्ट कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। एक दिन डॉयल ने हुडनी को अपने घर पर बुलाया। डॉयल का बेटा वर्ल्ड वॉर में मर चुका था। डॉयल को पहले से ही ऐसा लगता था कि हुडनी के पास सुपरनैचुरल पावर्स है और हुडनी उनके बेटे से उनकी बात ज़रूर करवा सकते हैं। लेकिन हुडनी ने उन्हें कई बार समझाने की कोशिश की कि वह ऐसा कुछ नहीं कर सकते और वो ऐसी चीज़ों में विश्वास भी नहीं करते। डॉयल ने कभी उनकी बात नहीं मानी। हार कर हुडनी वहाँ से बाहर निकल गए और इसी वजह से उनकी दोस्ती भी खराब हो गई। फिर हुडनी पर कई बार चोर, फरेबी और धोखेबाज होने जैसे कई आरोप लगाए गए, लेकिन हर बार हुडनी उन्हें गलत साबित करते रहे। हुडनी एक स्विमर, एथलीट और बॉक्सर भी रह चुके थे। उनका एक चैलेंज ये भी था कि उनके पेट पर कितनी ही ज़ोर से पंच क्यों ना मारा जाए, उन्हें कभी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन किसे मालूम था कि ये उनकी मौत के कई कारणों में से एक कारण बन जाएगा। इस टाइम पर हुडनी की तबीयत बहुत ही खराब चलने लग गई थी, लेकिन उन्होंने डॉक्टर्स की हेल्प लेने से साफ़ मना कर दिया और बैक टू बैक शोज़ करते रहे। ऐसे ही एक शो के पहले कुछ तीन स्टूडेंट्स हुडनी से मिलने गए और उन्होंने हुडनी को उनके पंच चैलेंज को साबित करने के लिए कहा। हुडनी अपने चैलेंजेस को कभी भी गिरने नहीं देते थे, लेकिन चैलेंज के लिए रेडी होने से पहले ही व्हाइट हेड नाम के एक स्टूडेंट ने उनके पेट पर घूसे मारना शुरू कर दिया। बीच में हुडनी ने कई बार उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो रुका नहीं। फिर भी हुडनी ने उस शो पर ध्यान दिया और शो के एंड पर हुडनी ऑन स्टेज कोलैप्स हो गए। उनके पेट में बहुत दर्द हो रहा था और स्टंट के दौरान ही हुडनी ने जान भी छोड़ दी थी, लेकिन डॉक्टर्स ने उन्हें रिवाइव किया, पर वो ज़्यादा दिन तक अपनी बिगड़ती हालत को झेल नहीं सके। लेकिन कहानी यहाँ भी खत्म नहीं होती है। कहते हैं कि हुडनी ने अपनी वाइफ बेस हुडनी से यह कहा था कि अगर उनकी डेथ हो जाती है तो वो उनसे कम्युनिकेट करने के लिए रोजाबेल बिलीव इस कोड का यूज़ करेंगे। ये कोड दरअसल में इनका फेवरेट सॉन्ग था। अगले दस सालों तक हुडनी की वाइफ उनके फ़ोटो के सामने कैंडल जलाकर उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करती रही।
कमाल की बात है ना कि जिस रिचुअल में हुडनी ने कभी विश्वास नहीं किया, आज उसी रिचुअल से उनकी वाइफ उनसे बात करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन 10 साल बीत जाने पर बेस हुडनी ने उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश बंद कर दी। उनका कहना था कि किसी भी आदमी के लिए 10 साल इंतजार करना कोई मामूली बात नहीं होती। उन्होंने हुडनी की फोटो के सामने जल रही कैंडल को बुझा दिया और कहते हैं कि जैसे ही वो उस रूम से बाहर निकली, आसमान में बहुत जोर से बिजली कड़कने की आवाज सुनाई दी और उस आवाज में ऐसा लगा जैसे रोजाबेल सॉन्ग की धुन बज रही हो। लोग आज सौ साल बाद भी हुडनी से कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। रिसेंटली हुडनी की डायरीज को भी पब्लिकली अवेलेबल कर दिया गया। The secret life of Houdini, the making of America's first super hero, इस नाम से ऑथर विलियम कालुश ने हुडनी की ऑटोबायोग्राफी लिखी है। 2014 में हुडनी नाम की हुडनी पर एक फिल्म बन चुकी है। ऐसी ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल mister Curious को। जल्द ही लौटेंगे और एक mystery के साथ।